नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म Root पर। मैं हूं दिनेश साहू और जो हमारी इंडियन ज्योग्राफी की सीरीज चल रही है इसको आगे बढ़ाते हुए आज हम नेक्स्ट लेक्चर को डिस्कस करेंगे। हमारी इस इंडियन ज्योग्राफी की सीरीज के अंतर्गत जो भारत का नदी तंत्र है या फिर रिवर सिस्टम है इसको हम स्टडी कर रहे थे और नदी तंत्र के अंतर्गत भी जो हिमालयी नदी तंत्र है या फिर हिमालयन रिवर सिस्टम है इसको हम स्टडी कर रहे थे। ठीक है, अभी तक हमने एक तो गंगा रिवर सिस्टम या फिर गंगा नदी तंत्र को डिस्कस कर लिया है। इसको हमने दो पार्ट में डिस्कस किया था। एक तो जो उत्तराखंड में अलकनंदा और भागीरथी के मिलने से कैसे गंगा बनती है, है ना, अलकनंदा की कौन कौन सी सहायक नदियां, सारी नदियों को बहुत ही डिटेल में बारीकी से हमने स्टडी किया है, आप देख सकते हैं। इसके बाद लास्ट लेक्चर में हमने सिंधु नदी तंत्र के बारे में डिस्कस किया था। तो ये दो जो मुख्य हिमालयी नदी तंत्र हैं इनको हमने डिस्कस कर लिया है। आज के वीडियो लेक्चर में हम ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र को डिस्कस करेंगे। ठीक है, हमने देखा था कि हिमालयन या फिर हिमालयी जो नदी तंत्र है, ठीक है, हिमालयी नदी तंत्र जो है, ठीक है, इसमें हमने ये मुख्यतः तीन नदियों को ही डिस्कस किया था और इसमें आज हम ब्रह्मपुत्र नदी को डिस्कस करने वाले हैं। आप प्रॉपर पूरा सीरीज से यदि हमारी इस सीरीज को फॉलो करेंगे, मतलब प्रॉपर लेक्चर आप फर्स्ट लेक्चर से फॉलो करेंगे तो आपको बहुत अच्छे से चीज़ें समझ में आएंगी। बहुत ही डिटेल में हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं चीज़ों को। यदि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हर एक एग्जाम के दृष्टिकोण से ये ज्योग्राफी का एक फाउंडेशन फाउंडेशन सीरीज है, तो हर एक एग्जाम के लिए बेनिफिशियल है। ठीक है, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, SSC, railway, state PCS, UPSC, हर एक एग्जाम के लिए एक फाउंडेशन का काम ये बैच आपका करेगा या फिर ये सीरीज करेगी। ठीक है, तो टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको अपडेट दे दूं, यदि आप हमारे साथ जुड़ करके किसी भी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से आप हमारी Root एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको डिफरेंट फाउंडेशन कोर्सेज मिल जाते हैं। इसके अलावा यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं, यहाँ पर आपको मेरा ज्योग्राफी का भी कोर्स मिल जाएगा। इंडियन ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं या फिर वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर आप मेरे साथ जुड़ करके ज्योग्राफी की तैयारी कर सकते हैं, ज्योग्राफी को अच्छा कर सकते हैं। डिफरेंट फाउंडेशन कोर्स हैं, इनकी भी तैयारी आप अलग अलग एक्सपर्ट फैकल्टी के साथ जुड़ करके कर सकते हैं। तो एक बार आप विजिट जरूर कर लीजिए हमारी एप्लीकेशन को। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र को। ठीक है, तो जब हमने बच्चों सिंधु नदी तंत्र को डिस्कस किया था, यहाँ पर मैंने आपको बताया था, ठीक है, एक झील है, ठीक है, एक झील है, बहुत बड़ी झील है जिसको हम बोलते हैं मानसरोवर झील, मान सरोवर झील। ठीक है, इसी मानसरोवर झील के पास से, ठीक है, तीन प्रमुख पूर्ववर्ती नदियां निकलती हैं। एक तो इस प्रकार से निकलती है, है ना, इससे चली जाती है सिंधु, या फिर जिसको हम इंडस बोलते हैं, ठीक है, इसको हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था। एक इस प्रकार से सिंधु नदी तंत्र का ही हिस्सा है सतलज। अब जल्दी से बता दो आ, सतलज किस नदी की सहायक है, मतलब किसमें जाकर के मिलती है, और सतलज की जो पाँच नदियाँ हमने पढ़ी थी उसमें से एक कौन सी नदी है जो सतलज की सहायक है, इसका आप कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, ठीक है। इसके अलावा एक और जो आज हम पढ़ने वाले हैं वो है इस प्रकार से प्रवाहित होती है, इसका नाम है ब्रह्मपुत्र। क्या नाम है इसका? ब्रह्मपुत्र, ठीक है। तो ब्रह्मपुत्र नदी को हम पढ़ेंगे तो याद रखना मानसरोवर झील है, यहाँ पर ही आपको कैलाश पर्वत देखने को मिलेगा, ठीक है। तिब्बत रीजन है, ये कौन सा रीजन है? तिब्बत रीजन है, ठीक है। और यहाँ आसपास से ही तीन अलग अलग नदियाँ निकलती हैं, सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र। तीनों ही पूर्ववर्ती नदियों का या फिर एंसीडेंट जो रिवर होती है इनका एग्जाम्पल है, आपको याद रखना है, ठीक है। प्रीवियस क्लासेस में आपको अच्छे से बता चुका हूँ पूर्ववर्ती नदियां क्या होती हैं, ठीक है। तो चलिए हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र को। देखिए ब्रह्मपुत्र नदी जो है बच्चों ये कहाँ से निकलती है, तो यही मानसरोवर झील के पास एक ग्लेशियर है, ठीक है। ग्लेशियर का नाम है चेमा युंगडुंग, चेमा युंगडुंग ग्लेशियर के पास से, ठीक है। मानसरोवर झील है यहाँ पर पास में ही, मानसरोवर झील भी आप बोल सकते हैं क्योंकि कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है और उसका आंसर मानसरोवर झील ही होता है। तो चेमा युंगडुंग ग्लेशियर से मानसरोवर झील के पास से ये नदी निकलती है इस प्रकार से और पूर्व में बहना प्रारंभ करती है, है ना, इस प्रकार से पूर्व में बहना प्रारंभ करती है। अब ये कौन सा पार्ट है जहां पर ये प्रवाहित हो रही है, अभी मैं इतना पार्ट बता, तो ये तिब्बत रीजन है, है ना, तिब्बत जो कि वर्तमान में चीन के कब्जे में है, तो ये तिब्बत पार्ट है, ठीक है। और तिब्बत में इसे क्या बोलते हैं, तो तिब्बत में इसे यारलुंग, यारलुंग सांगपो, ठीक है, तिब्बत में इसको हम यारलुंग सांगपो बोलते हैं। बात समझ में आ गई। ब्रह्मपुत्र नदी का ओरिजिन कहां से हुआ? मानसरोवर झील के पास एक ग्लेशियर है चेमा युंगडुंग ग्लेशियर। अब जल्दी से कमेंट में आंसर दे देना कि सिंधु नदी का जो ओरिजिन है वो किस ग्लेशियर से होता है, ठीक है। जब इसका ओरिजिन होता है तो इसको हम बोलते हैं यारलुंग सांगपो। बात समझ में आ गई। इसके अलावा ये जो नदी है बच्चों ये हिमालय के बिल्कुल पैरेलल चलती है ना, यहाँ पर हिमालय है, इसके दक्षिण में हिमालय रेंज देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इसके ही बिल्कुल समानांतर या फिर पैरेलल ये चलती है किस ओर, तो पूर्व दिशा की ओर इस प्रकार से ये बहना प्रारंभ करती है ना, ये ईस्ट डायरेक्शन में प्रवाहित होती है तिब्बत रीजन में। बात समझ में आ गई, ठीक है। अब यहाँ पर हिमालय रीजन था, तो हिमालय रीजन को काटते हुए, ठीक है, हिमालय रीजन को यहाँ पर हमने डिस्कस किया है, यहाँ पर एक रेंज है, ठीक है, यहाँ पर एक रेंज है जिसका नाम है नामचा बरुआ या फिर नामचा बरवा, इसको हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नामचा बरुआ या फिर नामचा बरवा इसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो नामचा बरवा या फिर हिमालय श्रेणी को ये काटते हुए, इसी के पास नामचा बरवा के पास हिमालय को ये काटते हुए अरुणाचल प्रदेश राज्य में प्रवेश करती है, है ना। किस राज्य में? अरुणाचल प्रदेश राज्य में प्रवेश करती है। अब आपको एक चीज याद आ रही होगी, जब मैंने रिवर का पहला लेक्चर डिस्कस कराया था, तब मैं जब मैं आपको पूर्ववर्ती नदियों के बारे में समझा रहा था, तो मैंने आपको बताया था कि पूर्ववर्ती नदियां क्या होती हैं, ठीक है। पूर्ववर्ती नदियां क्या होती हैं, ये बच्चों गॉर्ज का, ठीक है, ये गॉर्ज का और कैनियन का या फिर वी आकार की घाटी का निर्माण करती हैं। क्यों? क्योंकि ये अपना रास्ता, जो इनका रास्ता है, ये जहां पर ये प्रवाहित हो रही हैं, ये स्वयं बनाती हैं, ठीक है। एक अनुवर्ती नदियां होती हैं जो ढाल के अनुसार बहती हैं, मतलब जहां पर ढाल है, जैसे मान लीजिए प्रायद्वीपीय भारत है हमारा ये, है ना, तो प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियां है पूरी सारी नदियां पूर्व की ओर ईस्ट डायरेक्शन में प्रवाहित होती है। क्यों? क्योंकि इसका ढाल पूर्व की ओर है, है ना। लेकिन जो पूर्ववर्ती नदियां होती हैं, जैसे कि सतलज हो गई, सिंधु हो गई, ठीक है, ब्रह्मपुत्र हो गई, इसके अलावा और भी जो बहुत सारी हिमालयन नदियां हैं जो खासतौर पर तिब्बत रीजन से प्रवाहित होती हैं और हिमालय को पार करके भारत में प्रवेश करती हैं, ठीक है। तो ये पूर्ववर्ती नदियां कैसे हैं कि ये अपना रास्ता स्वयं बनाती है। जैसे मान लीजिए कोई नदियां प्रवाहित हो रही है, ठीक है, तो ये हमेशा पर्वतीय क्षेत्रों को काटेगी, उसका कटाव करेगी और गॉर्ज कैनियन, गॉर्ज क्या होता है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर कोई नदी ये प्रवाहित हो रही है, ठीक है, अब यहाँ पर मान लीजिए कोई पर्वत बन रहा है, हिमालय का उत्थान हो रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर हिमालय बन जाएगा और इस प्रकार से एक गॉर्ज का निर्माण करेगी नदी। गॉर्ज क्या होता है, इस प्रकार से ये गॉर्ज होता है, मतलब यहाँ से कोई नदी बह रही है और यहाँ से कैमरे की साइड इस प्रकार से आ रही है, ठीक है, और ये दो पर्वत हैं इस प्रकार से, मान लीजिए ये पर्वत हैं, दोनों साइड पर्वत खड़े हुए हैं और यहाँ से सीधे नदी प्रवाहित हो रही है, है ना। कैनियन क्या होता है, कैनियन थोड़ा सा आकार में इस प्रकार से बड़ा हो जाता है ना, गॉर्ज बिल्कुल जितनी दूरी यहाँ की है उतनी ही यहाँ की है, इस प्रकार से होता है, है ना। और कैनियन कैसा होता है, कैनियन बहुत बड़ा होता है आकार में। ये भी वी आकार की जो घाटी होती है इनके ही एग्जाम्पल हैं गॉर्ज और कैनियन, ठीक है। तो यहाँ से हिमालय को काटते हुए ये अरुणाचल प्रदेश में दिहांग गॉर्ज है ना, यहाँ पर है, इसको पहले मैं रफ कर देता हूं। दिहांग गॉर्ज से प्रवेश करती है। किस गॉर्ज से? दिहांग गॉर्ज। एक मिनट रुकिएगा, इसको मैं रफ कर दूं ना, कहां से प्रवेश करती है, तो यहां पर ये दिहांग गॉर्ज, ठीक है, नामचा बरवा के पास से दिहांग गॉर्ज बनाते हुए अरुणाचल प्रदेश राज्य में यहाँ पर ये इस प्रकार से प्रवेश करती है, ठीक है। अब ये अरुणाचल प्रदेश वाला रीजन हो गया, हिमालय को उसने काटा, एक गॉर्ज बनाया और अरुणाचल प्रदेश राज्य में इसने प्रवेश किया, ठीक है। अब तिब्बत में इसका नाम क्या था, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, तिब्बत में इसको यारलुंग सांगपो बोलते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। अब जब ये अरुणाचल प्रदेश में आएगी बच्चों, है ना, ये अरुणाचल प्रदेश वाला रीजन है, ठीक है, तो अरुणाचल प्रदेश एपी लिख दिया मैंने यहाँ पर, तो अरुणाचल प्रदेश में इसको हम दिहांग नाम से जानते हैं, ठीक है। एक तो ये अरुणाचल प्रदेश राज्य में दिहांग गॉर्ज बनाते हुए प्रवेश करती है हिमालय को काटते हुए, और अरुणाचल प्रदेश में इसको हम दिहांग नाम से ही जानते हैं, है ना, दिहांग नाम से जानते हैं, तो आपको याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ पर जब ये आगे जाती है, ठीक है, यहाँ पर इस प्रकार से जब आगे जाती है, असम राज्य में जब ये एंटर करती है, तो यहाँ पर आपको एक घाट मिलेगा, ठीक है, इसको हम बोलते हैं पासी घाट। क्या बोलते हैं? पासी घाट, ठीक है। जैसे ये असम में प्रवेश करती है तो यहाँ पासी घाट के पास, ठीक है, यहाँ पर दो नदियाँ आकर के मिलेंगी, ठीक है, पासी घाट के पास दो नदियाँ आकर के मिलेंगी। एक तो यहाँ पर आकर के मिलती है लोहित नदी, ठीक है, एक तो नदी है लोहित, ठीक है, यहाँ पर मैं इसको कलर कलर में कर देता हूं ताकि सहायक नदियां आपको समझ में आए, ठीक है। दो प्रमुख नदियाँ आकर के मिलेंगी, एक तो बच्चों मिलेगी लोहित, ठीक है, लोहित, लोहित जो है ये अरुणाचल प्रदेश रीजन से निकलती है और असम में आकर के ये ब्रह्मपुत्र में मिलती है, ठीक है। और एक और है दिवांग, है ना, एक और है दिवांग, ठीक है, दिवांग भी अरुणाचल प्रदेश रीजन से निकलती है और ये लोहित में आकर के मिलती है आसपास ही, फिर लोहित थोड़ा सा आगे जाकर के ब्रह्मपुत्र में असम राज्य में जाकर के मिल जाती है। क्लियर है, दिवांग और लोहित इसकी ट्रिब्यूटरी हैं। अब लोहित नदी महत्वपूर्ण है। लोहित नदी पर एक बच्चों ब्रिज बना हुआ है, ठीक है, जो लोहित नदी है इस पर एक ब्रिज बना है जिसको हम बोलते हैं भूपेन हजारिया, ठीक है, भूपेन हजारिया जो ब्रिज है वो इसी लोहित नदी पर बना हुआ है। बिटवीन किसके? बिटवीन असम एंड अरुणाचल प्रदेश। असम और अरुणाचल प्रदेश राज्यों के मध्य में भूपेन हजारिया ब्रिज बना हुआ है जो कि भारत का सबसे लंबा सड़क पुल है, ठीक है। क्या बोला मैंने? भूपेन हजारिया जो है ये भारत का सबसे लंबा सड़क पुल है, आपको याद रखना है। कितनी इसकी लंबाई है? तो 9.15, 9.15 किलोमीटर, मतलब किसी भी नदी पर निर्मित सबसे लंबा यदि कोई सड़क पुल है तो <coughs> सॉरी वो भूपेन हजारिया है। इसी को हम ढोला सादिया ब्रिज भी बोलते हैं, इसी को हम ढोला सादिया, ढोला सादिया ब्रिज भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये ढोला से सादिया को कनेक्ट करता है। ढोला कहाँ है? ढोला अरुणाचल प्रदेश राज्य में देखने को मिलेगा। सादिया कहाँ? सादिया असम राज्य में देखने को मिलेगा। तो ये ढोला और सादिया दो महत्वपूर्ण जगह हैं, इनको आपस में कनेक्ट करता है। सबसे लंबा सड़क पुल है, लोहित नदी पर है, जो कि ब्रह्मपुत्र की एक प्रमुख सहायक नदी है। I think आपको चीजें समझ में आ रही होंगी, ठीक है। तो पासी घाट के पास ये दो नदियाँ आकर के मिलती है और यहाँ से ही नदी असम राज्य में प्रवेश करती है। बात समझ में आ गई, असम राज्य में प्रवेश कर लिया। अब इसको हम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, ठीक है।
ये असम राज्य में प्रवेश कर गई। अब असम राज्य में जो ये पासीघाट है ना बच्चों, यहाँ पर ही आपको एक द्वीप देखने को मिलेगा, ठीक है, यहाँ पर ही आपको एक द्वीप देखने को मिलेगा, बहुत महत्वपूर्ण आइलैंड है, बहुत महत्वपूर्ण द्वीप है, इसको हम बोलते हैं माजुली, है ना, माजुली द्वीप। अब जो ये माजुली द्वीप है ना बच्चों, एग्जाम का बहुत फेवरेट क्वेश्चन है, है ना, मल्टीपल टाइम्स यहाँ से क्वेश्चन आया। जो माजुली है इसकी डिटेलिंग यहाँ पे हम लिखते हैं। माजुली जो द्वीप है, ठीक है, माजुली, इसके जरा पॉइंट नोट डाउन करिए, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये एक नदी द्वीप है, ठीक है, ये एक नदी द्वीप है या फिर रिवर आइलैंड है, ठीक है। नदी द्वीप मतलब क्या है, जो ब्रह्मपुत्र नदी है ना, यहाँ पर बहुत चौड़ी हो जाती है, है ना, तो यहाँ पर क्या है, बहुत सारे आइलैंड का निर्माण करती है इस प्रकार से, है ना, जिसमें से एक बहुत प्रमुख आइलैंड कौन सा है, माजुली ब्रह्मपुत्र नदी द्वीप है, ठीक है। ये जो आइलैंड है बच्चों, ये जो आइलैंड है ये विश्व का सबसे बड़ा, ठीक है, ये भारत नहीं विश्व का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा नदी द्वीप है, ठीक है। ये क्या है, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, है ना। ध्यान रखिएगा, विश्व का, एक तो विश्व का और दूसरा सबसे बड़ा नदी द्वीप है, है ना। सबसे बड़ा द्वीप नहीं बल्कि सबसे बड़ा नदी द्वीप है। यदि सबसे बड़े द्वीप की बात की जाए तो वो ग्रीनलैंड है, है ना, ग्रीनलैंड जो कि डेनमार्क का आता है पॉलिटिकली, ठीक है, वो एक, चूंकि वो ओशियन में है इसलिए हम उसके वो ओवरऑल आप देखेंगे तो वो ग्रीनलैंड है, यदि लेकिन नदी द्वीप की बात करेंगे तो ये माजुली है, ठीक है। इसके अलावा जो असम सरकार है, है ना, असम गवर्नमेंट है, इसने इसको डिस्ट्रिक्ट भी घोषित किया है, ठीक है, जिला भी घोषित किया है। लगभग एक लाख, एक लाख यहाँ की पॉपुलेशन है, है ना, एक लाख जनसंख्या यहाँ पर निवास करती है और असम की गवर्नमेंट ने इसको जिला भी घोषित किया है ना। ये डिस्ट्रिक्ट लिखा हुआ है, इसको मैं हिंदी में लिख देता हूँ वरना आप कंफ्यूज होंगे, ठीक है, इसको जिला भी घोषित किया है। इसके अलावा इसका जो नाम है वो Guinness book of world record, ठीक है, वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हैं। पासीघाट के पास में माजुली एक आइलैंड है जो कि नदी को बीचों बीच आइलैंड है। इसको अपने आप में एक जिला घोषित किया गया है असम सरकार ने, है ना, क्योंकि ये बहुत बड़ा आइलैंड, लगभग एक लाख जनसंख्या यहाँ पर निवास करती है, तो याद रखिएगा काफी महत्वपूर्ण है, कई बार क्वेश्चन यहाँ से आया है, ठीक है। और चूंकि विश्व का सबसे बड़ा है तो इंपॉर्टेंट और भी ज्यादा हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर ये आइलैंड आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा लोहित नदी पर भूपेन हजारिया जो ब्रिज है ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। इतनी बातें आपको समझ में आ रही होंगी। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ से तिब्बत रीजन से इसकी एक और बहुत ही महत्वपूर्ण सहायक नदी आकर के मिलती है, ठीक है। नदी का नाम है इस प्रकार से सुबनसरी, है ना, सुबनसिरी। सुबनसिरी जो है ये ब्रह्मपुत्र की सबसे लंबी, सबसे बड़ी सहायक नदी है, आपको याद रखना है। कहाँ से निकलती है? तो तिब्बत रीजन से ये निकल निकलती है। कहाँ से? तिब्बत, है ना, तिब्बत रीजन से ये निकलती है। तिब्बत, तिब्बत रीजन से ये निकलती है और असम में ही आकर के ये किसमें मिलती है? तो ब्रह्मपुत्र में आकर के मिलती है, आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर ही आप देखेंगे थोड़ा सा आगे यहाँ पर आपको एक नेशनल पार्क भी देखने को मिलेगा, काजीरंगा, ठीक है। काजीरंगा नेशनल पार्क भी आपको यहाँ पर असम राज्य में देखने को मिलेगा। आप जानते ही होंगे एक सींग वाले गंडे के लिए जो काजीरंगा नेशनल पार्क है ये जाना जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर एक और नदी आकर के मिलती है जिसका नाम है धनसरी, ठीक है। यहाँ से नीचे से आएगी, इसका नाम है धनसरी। ये नागालैंड रीजन से निकलती है, लेसांग पर्वत से, ठीक है। लेसांग पर्वत नागालैंड से एक नदी निकलती है, है ना। अब देखिए नदी भारत में किस ओर चल रही है? भारत में जो ये ब्रह्मपुत्र है इस ओर चल रही है, ठीक है। तो जो ये ऊपर से आ रही है जैसे कि सुबनसिरी वगैरह, ठीक है, ये इसकी कौन सी ट्रिब्यूटरी होंगी? तो ये राइट ट्रिब्यूटरी होंगी, है ना, ये दाईं सहायक नदियां होंगी, ठीक है। और जो नीचे से आ रही हैं ये लेफ्ट ट्रिब्यूटरी होंगी या फिर बाई बाईं सहायक नदियां होंगी, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना दाएं बाएं में, क्योंकि एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं कि फलानी फलानी नदी की लेफ्ट ट्रिब्यूटरी कौन है या फिर राइट ट्रिब्यूटरी कौन है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। चलिए अगली देखिए, अगली एक और इसकी महत्वपूर्ण सहायक नदी है, ठीक है। यहां से ये कहां से आती है? मेघालय प्लेट्यू के पास से आती है, ठीक है। मेघालय प्लेट्यू के पास से एक नदी आती है जिसका नाम है लेसांग, क्या नाम है? सॉरी, जिसका नाम है कपिली, इसका नाम है कपिली, ठीक है, कपिली। कपिली एक नदी मेघालय प्लेट्यू से निकलती है, ठीक है, और इसकी लेफ्ट ट्रिब्यूटरी है और ये भी असम में आकर के किससे? ब्रह्मपुत्र से मिलती है। अब ये छोटी छोटी नदियां हैं, इसको आपको डिटेल में आप इसकी थ्योरी थोड़े बहुत पढ़ सकते हैं, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में आपको यहाँ से देखने नहीं मिलेंगे। यदि क्वेश्चन आएंगे तो ब्रह्मपुत्र से ही लेफ्ट राइट बैंक की जो ट्रिब्यूटरी है ये यहाँ से ही एग्जाम में क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ज़्यादा घबराना नहीं है, ठीक है। यहाँ पर तिब्बत रीजन से आपको एक और नदी आते हुए दिखाई देगी, ठीक है, कलर चेंज कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तिब्बत रीजन से यहाँ पर एक और नदी आकर दिखेगी जिसको हम बोलते हैं मानस, है ना, मानस, ठीक है। और यहाँ पर आपको मानस नेशनल पार्क भी देखने को मिलेगा, ठीक है। कहाँ से निकल रही है? तो ये भी तिब्बत रीजन से ही निकल रही है, ठीक है। और कहाँ पर आकर के मिल रही है? तो असम राज्य में ही ये आकर के मिल रही है, ब्रह्मपुत्र में, ठीक है, याद रखिएगा। अब एक और बहुत महत्वपूर्ण नदी है जिसका नाम क्या है? संकोश, ठीक है। यहाँ पर आपको एक और नदी देखने को मिलेगी, संकोश, ठीक है, एक इसकी ट्रिब्यूटरी है, ये याद रखिएगा। फिर यहाँ से आपको एक देखने को मिलेगी जेमू ग्लेशियर, है ना, ये इंपॉर्टेंट है। जेमू ग्लेशियर सिक्किम के पास से एक महत्वपूर्ण नदी निकलती है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं तिस्ता, ठीक है, तिस्ता, तिस्ता नदी जो है ये जेमू ग्लेशियर के पास से निकलती है और सिक्किम पश्चिम बंगाल, ठीक है, सिक्किम और पश्चिम बंगाल, सिक्किम और वेस्ट बंगाल राज्य में ये प्रवाहित होती है। जो ये डिटेल मैं बोल रहा हूँ बच्चों, इसको आपको नोट डाउन करते जाना है ना, मैप तो आप बाद में बना लोगे देख के, ज़्यादा टाइम आपको नहीं मिलेगा, लेकिन ये जो छोटी छोटी मैं आपको डिटेल बता रहा हूँ ये आपको यहाँ पर नोट नोट डाउन करना है, ठीक है। तो ये कहाँ पर, ये बांग्लादेश, ये कहाँ पर मिलती है, बांग्लादेश, बांग्लादेश में एक स्थान है रंगपुर, रंगपुर के पास आकर के ये मिलती है, ठीक है। कौन सी, जेमू ग्लेशियर से निकलती है तिस्ता, है ना। इसके अलावा तिस्ता के बारे में एक और चीज आपको याद रखना है कि ये रिवर राफ्टिंग के लिए काफी प्रसिद्ध है। रिवर राफ्टिंग मतलब आपको पता है ना कि पानी बहुत तीव्र गति से छल छलाते हुए इस प्रकार से बहता है और छोटी सी बोट में उस प्रकार से राफ्टिंग लोग करते हैं, ठीक है। तो रिवर राफ्टिंग के लिए काफी प्रसिद्ध ये नदी है, आपको याद रखना है, जो कि <clears throat> ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी है। अब ये बांग्लादेश में जाकर के मिल रही है तो ये जमुना की ट्रिब्यूटरी है ना, क्योंकि बांग्लादेश को सॉरी बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र को जमुना के नाम से जाना जाता है, तो ये बात भी आपको याद रखनी है, ठीक है। अब फाइनली यहाँ से कौन सी नदी आएगी, फाइनली यहाँ से आएगी पद्मा, ठीक है। यहाँ से आई गंगा, गंगा जिसको बांग्लादेश में क्या बोलते हैं, पद्मा, ठीक है। और इसको क्या बोल रहे हैं, इसको हम जमुना बोल रहे हैं, इसको हम जमुना बोलेंगे। अगले पेज में चलते हैं, ठीक है। यहाँ पर, यहाँ पर थोड़ा सा हम बना देते हैं, ठीक है। ये डिटेल हटा दूं क्या मैं आपको, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ से पद्मा और यहाँ से आई जमुना, ठीक है। ये हो गई जमुना और ये हो गई पद्मा, ठीक है। अब ये जो मिलती हैं इनकी संयुक्त धारा को कहते हैं पद्मा, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। फिर यहाँ से एक नदी आती है, मणिपुर साइड से एक नदी आती है जिसको हम बोलते हैं बराक, है ना, बराक नदी बोलते हैं, और इसको ही आगे बांग्लादेश में मेघना कहा जाता है, ठीक है। जब ये मेघना इस पद्मा से मिलती है तो इनकी संयुक्त धारा को फिर बांग्लादेश में मेघना कहा जाता है, ठीक है। और फिर यही मेघना जो है ये विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा बनाते हुए बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिर जाती है, ठीक है। बात समझ में आ गई। देखिए जमुना किसको बोल रहे हैं, बांग्लादेश में बोल रहे हैं ब्रह्मपुत्र को, पद्मा गंगा को बोल रहे हैं बांग्लादेश में। इनकी संयुक्त धारा को जब ये मिलती है तो इसको हम पद्मा बोलते हैं। गंगा रिवर सिस्टम में आपको अच्छे से समझा चुका हूँ। फिर इसमें एक बराक नदी आकर के मिलती है, बराक नदी हिंदुस्तान में, भारत में इसको हम बोलते हैं, ठीक है। मणिपुर साइड से ये निकलती है, ठीक है। और आगे आकर के ये इसको बांग्लादेश में मेघना बोलते हैं। और मेघना किसमें मिलती है, पद्मा मिलती, पद्मा में मिलती है। इनकी संयुक्त धारा को हम मेघना बोलते हैं और ये बंगाल की खाड़ी में डेल्टा बनाते हुए, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा बनाते हुए गिरती है, ठीक है। तो इतनी डिटेल आपको याद रखना है, ठीक है। अब एक और चीज, ये जो ब्रह्मपुत्र नदी है बच्चों, इसमें एक और ब्रिज आपको देखने को मिलेगा असम राज्य में, जिसको बोलते हैं हम बोगीबील ब्रिज, है ना, बोगीबील ब्रिज। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, ठीक है।
बोगी बील, ठीक है। जो बोगीबील, जैसे अभी हमने आपको एक भूपेन हजारिया बताया, उसी प्रकार से बोगीबील ब्रिज भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जो बोगीबील ब्रिज है ये रेल सह सड़क पुल है, है ना। रेल सह सड़क पुल का मतलब क्या होता है? सबसे पहली बात तो इसकी जो लंबाई है वो कितनी है, तो 4.94 किलोमीटर इसकी लेंथ है, है ना, बोगीबील ब्रिज की। और ये कैसा है, तो ये रेल सह सड़क पुल है, ठीक है। ये कैसा है, रेल सह सड़क पुल है, ठीक है। मतलब ये दो फ्लोर में बना हुआ है, इस प्रकार से ये दो फ्लोर में है, एक से रेल ट्रांसपोर्टेशन होता है और एक से सड़क ट्रांसपोर्टेशन होता है, मतलब एक से बस, कार, ट्रक वगैरह जा सकते हैं और एक से रेल का परिवहन हो सकता है, ठीक है। तो इसको दो फ्लोर में बनाया गया है, आपको याद रखना है। असम में ही ये देखने को हमें मिलता है और रेल से सड़क पुल है, ये डिटेल आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। तो ये था बच्चों हमारा पूरा Brahmaputra River सिस्टम। इसकी जो प्रमुख सहायक नदियां, कोई ऐसी बहुत ज़्यादा कोई ऐसी नदी नहीं है, बड़ी बड़ी नदियां इसकी सहायक नदी नहीं है, बल्कि कुछ छोटी छोटी नदियां ही हैं। तो इसकी आप थ्योरी कहीं से भी पढ़ सकते हैं। इसके अलावा सुबनसिरी इसकी सबसे प्रमुख सहायक नदी है, आपको याद रखना है। अरुणाचल प्रदेश और असम राज्य में प्रवाहित होते हुए निकलती तिब्बत से है और ये ब्रह्मपुत्र में मिलती है। सबसे बड़ी सहायक नदी है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। मानस एक इंपॉर्टेंट सहायक नदी है क्योंकि मानस इसके किनारे एक नेशनल पार्क भी है प्रमुख असम का, ठीक है। एक काजीरंगा नेशनल पार्क आपको यहाँ पर ही देखने को मिलेगा जहाँ से ब्रह्मपुत्र नदी प्रवाहित होती है। पासी घाट के पास मैंने एक आपको आ, ये बताया नदी द्वीप, माजुली नदी द्वीप बताया, भूपेन हजारिया ब्रिज बताया, ढोला सादिया ब्रिज जिसको हम बोलते हैं, सबसे लंबा सड़क पुल है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन हमें एग्जाम्स में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा एक और पॉइंट, जो असम राज्य में जब ये बहती है, है ना, असम राज्य में जब ये बहती है तो सादिया से धुबरी के मध्य में, कहां पर? सादिया से धुबरी के मध्य में, ठीक है, सादिया से धुबरी के मध्य में, ठीक है, ये जो है ये रैंप घाटी में प्रवाहित होती है, रैंप घाटी में प्रवाहित होती है, ठीक है। अब रैंप घाटी क्या होती है बच्चों? एक आपने सुना होगा भ्रंश घाटी, है ना, जैसे कि मान लीजिए ये कोई भूभाग है, है ना, मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, ये कोई भूभाग है, ठीक है, इसके जो किनारे हैं ये नीचे खिसक गए, ठीक है, सॉरी, इसका जो ये बीच वाला हिस्सा है, ठीक है, जैसे ये हिस्सा है तो ये बीच वाला हिस्सा नीचे आ गया, तो ये कुछ इस प्रकार से हो जाएगा, ठीक है, ये कुछ इस प्रकार से हो जाएगा, ठीक है, ये हिस्सा नीचे आ गया तो ये हो जाएगी भ्रंश घाटी, मतलब कोई भूभाग था उसका मध्य वाला हिस्सा नीचे धंस गया, उसको हम बोलेंगे भ्रंश घाटी, रिफ्ट वैली, जैसे कि गंगा नर्मदा, सॉरी नर्मदा और ताप्ती की भ्रंश घाटी है, है ना। इसी प्रकार से यदि किसी भूभाग के मतलब बीच वाला हिस्सा नीचे ना होकर के साइड वाले जो हिस्से हैं ये ऊपर उठ जाएं, ठीक है, तो भी कुछ इस प्रकार की ही आकृति। इसमें क्या है, ये किनारे ऊपर उठे हैं, ठीक है, बीच वाला जो भाग है वो वहां का वहां ही है, ठीक है। तो जैसे कि देखेंगे जो ब्रह्मपुत्र नदी है, है ना, इसके उत्तर में आपको हिमालय देखने को मिलेगा और दक्षिण में आपको मेघालय का पठार देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये ऊंचे हिस्से हैं, ठीक है। तो ये दो ऊंचे जो हिस्से हैं ये उठे हुए हिस्से हैं और बीच में सादिया से धुबरी के मध्य में जो ब्रह्मपुत्र नदी है ये रैंप घाटी में प्रवाहित होती है, आपको याद रखना है, ठीक है। भ्रंश घाटी और रैंप घाटी में अंतर याद रखना। भ्रंश घाटी में बीच वाला हिस्सा नीचे धंस जाता है और रैंप घाटी में किनारे ऊपर की ओर उठ जाते हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा कुछ शहर हैं, ठीक है, गुवाहाटी यहां पर मैं लिख देता हूं, है ना, चूंकि पीपीटी में जगह नहीं है, ठीक है, पहले वाले पेज में चलते हैं, यहां पर मैं लिख देता हूं। एक तो गुवाहाटी, ठीक है, तेजपुर और डिब्रूगढ़, ये जो कुछ प्रमुख शहर हैं बच्चों, ये इसी नदी के किनारे पर अवस्थित हैं। तो ये बात भी थोड़ा सा आप नोट डाउन कर लेना, है ना। असम राज्य में देखने को मिलेंगे ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे। तो ये था बच्चों हमारा पूरा ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम, ठीक है। इसके अलावा ये याद रखिएगा, इसको तीन अलग अलग देशों में, जैसे कि तिब्बत में इसको यारलुंग सांगपो बोलते हैं, फिर अरुणाचल प्रदेश में इसको दिहांग बोलते हैं, असम राज्य में या फिर पूरे भारत में इसको ब्रह्मपुत्र नाम से जानते हैं, और जब ये जाती है बांग्लादेश में तो इसको हम जमुना बोलते हैं। तो अलग अलग राज्यों में अलग अलग देश में इसको अलग अलग नाम से भी जाना जाता है। तो ये पॉइंट भी थोड़ा सा आपको दिमाग में रखना है, ठीक है। तो ये पूरा ब्रह्मपुत्र नदी रिवर सिस्टम था, आई थिंक आपको समझ में आया होगा। चलिए कुछ क्वेश्चन भी हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, ब्रह्मपुत्र नदी किन देशों में प्रवाहित होती है? तो तीन देशों में, अंतर्देशीय नदी है, तीन देशों में प्रवाहित होती है। एक तो चीन, तिब्बत के तिब्बत के अंतर्गत आता है जो, सॉरी तिब्बत जो कि चीन के अंतर्गत आता है, सॉरी, ठीक है। इसके अलावा भारत और बांग्लादेश। तो भूटान में ये प्रवाहित नहीं होती, ठीक है। इसके अलावा तिब्बत, बांग्लादेश, इंडिया, पाकिस्तान में भी प्रवाहित नहीं होती है। इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, सिक्किम में भी नहीं प्रवाहित होती है। इसका डी आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। लेकिन कभी देखिए बच्चों अपवाह तंत्र की बात आ जाए, है ना, ये तो इसकी मुख्य स्ट्रीम की बात हो गई, लेकिन अपवाह तंत्र की यदि बात आ जाए ना तो इसका अपवाह तंत्र भूटान में भी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि भूटान से भी नदियां आकर के इसमें मिलती हैं, ठीक है। तो अपवाह तंत्र देखिए थोड़ा समझ लीजिए, जैसे मान लीजिए एक नदी है, ठीक है, तो ये मुख्य नदी है, ठीक है, जैसे मान लीजिए ये गंगा है, ठीक है, गंगा है। अब गंगा नदी तो सिर्फ भारत में प्रवाहित होती है, मतलब भारत से निकलती है, उत्तराखंड से फिर बांग्लादेश में जाती है, तो दो ही देशों में प्रवाहित होती है। लेकिन इसकी कुछ जो ट्रिब्यूटरी वगैरह हैं, है ना, वो कहाँ से आती हैं? वो तिब्बत से भी आती हैं, ठीक है, वो नेपाल से भी आती हैं, ठीक है। तो एग्जाम में यदि क्वेश्चन आ जाए कि गंगा नदी किन देशों में प्रवाहित होती है, तो दो देशों में प्रवाहित होती है। लेकिन ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि गंगा नदी का अपवाह तंत्र किन किन देशों में है, तो उसमें नेपाल भी आ जाएगा और तिब्बत भी आ जाएगा, ठीक है, तो ये ऐसे क्वेश्चन आपको याद रखना है, ऐसे घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछते हैं और आप फिर गलत कर देते हैं। तो अगला है क्वेश्चन है, ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? तो यारलुंग सांगपो के नाम से इसको हम जानते हैं। मानस नदी किस नदी की सहायक नदी है? तो भैया ये ब्रह्मपुत्र की ही सहायक नदी है। ठीक है, अभी आपको सिंपल क्वेश्चन लग रहे हैं, लेकिन जब अभी चूंकि आपने ब्रह्मपुत्र नदी पढ़ी इसलिए ये क्वेश्चन सिंपल लग रहा होगा, लेकिन कई बार जब एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो हम भूल जाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य में ब्रह्मपुत्र नदी सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली का निर्माण करती है? तो असम राज्य में पासीघाट के पास ये जैसे ही प्रवेश करती है तो एक नदी द्वीप बनाती है जिसको हम बोलते हैं माजुली ब्रह्मपुत्र नदी द्वीप। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, एक लाख पॉपुलेशन रहती है। Guinness book of world record में इसका नाम दर्ज किया गया है और बहुत सारी इसकी विशेषताएं हैं। ब्रह्मपुत्र नदी को अरुणाचल प्रदेश में किस नाम से जानते हैं? तो दिहांग गॉर्ज भी बनाती है ये और दिहांग नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी निम्नलिखित में से किस गॉर्ज से भारत में प्रवेश करती है? किस गॉर्ज से प्रवेश करती है ब्रह्मपुत्र नदी? तो दिहांग। ये रिपीट हो गया क्वेश्चन है ना, कोई नहीं। बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र को किस नाम से जाना जाता है? तो सिंपल सिंपल से ही क्वेश्चन है, लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं तो इसको जमुना के नाम से जानते हैं। तिब्बत में मानसरोवर झील के पास से जिन नदियों का स्रोत है वह है, तो ब्रह्मपुत्र भी निकलती है, सतलज भी निकलती है और सिंधु भी निकलती है। तो तीनों नदियां कहाँ से निकलती हैं? तो तीनों नदियां तिब्बत के पास मानसरोवर झील के पास से ही निकलती है। कपली किसकी सहायक नदी है? तो कपली भी भैया ब्रह्मपुत्र की ही सहायक नदी है। मैंने बताया था ना कि मेघालय पठार से निकलती है, नीचे से आकर के उसमें मिलती है। ठीक है, तो बच्चों ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। ठीक है, यदि आपने अच्छे से इसको बना लिया, इसकी मैपिंग कर ली, ठीक है, तो ईजी हो जाएगा, कोई ज़्यादा टफ नहीं है। दो तीन बार प्रैक्टिस कर लेना, रिवाइज कर लेना, थ्योरी पढ़ लेना, कोई बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। ठीक है, देखिए ज्योग्राफी पूरा मैपिंग का खेल है, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे, और पढ़ने का सही तरीका यही है, नदियों को पढ़ने का सही तरीका ये है, जैसे मैंने यहाँ पर मैप बनाया है उसी प्रकार से आपको यहाँ पर पढ़ना है, तो आपको लंबे समय तक चीज़ें याद रहेंगी। ठीक है, रटना कुछ भी नहीं है। तो वीडियो लेक्चर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, इसके अलावा अपने दोस्त, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मिलेंगे अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।